हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GK Zone में। तो आज हम करने वाले हैं मांझी परगना शासन व्यवस्था से संबंधित सारे प्रश्नों को हल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मांझी परगना शासन व्यवस्था किस जनजाति से जुड़ा हुआ है? तो ये संथाल जनजाति का है। तो चलिए आज पहला प्रश्न को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, झारखंड की किस प्रमुख आदिवासी जातियों में मांझी परगना शासन व्यवस्था पाई जाती है? इसका आंसर है संथाल जनजाति। मांझी परगना शासन व्यवस्था संथाल जनजातियों में, पड़हा पंचायत शासन व्यवस्था उरांवों में तथा मुंडा शासन व्यवस्था मुंडाओं में, और हो जनजाति का क्या है? मुंडा मानकी शासन व्यवस्था। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। चलिए दूसरा देखते हैं। मांझी परगना शासन व्यवस्था संथालों की शासन व्यवस्था है। यह शासन व्यवस्था झारखंड के किस क्षेत्र में पाया जाता है? तो झारखंड में सबसे अधिक संथाल कहाँ पे है? संथाल परगना में। तो यह संथाल परगना में, संथाल परगना के भाग में पाया जाता है। मांझी परगना शासन व्यवस्था वैसे तो झारखंड के विभिन्न भागों में पाया जाता है, लेकिन यह शासन व्यवस्था मुख्यतः संथाल, झारखंड के संथाल परगना क्षेत्र में पाया जाता है, क्योंकि संथालों का सर्वाधिक संकेंद्रण कहाँ पे है? संथाल परगना शासन, सॉरी, संथाल परगना प्रमंडल में। चलिए आगे देखते हैं। सिक्सटी सेवन्थ है, मांझी शासन व्यवस्था में गांव का प्रधान कौन होता है? मांझी शासन व्यवस्था में गांव का प्रधान मांझी होता है। मांझी शासन व्यवस्था में मांझी गांव का प्रधान होता है। इन्हें गांव के आंतरिक एवं बाह्य दोनों प्रकार की व्यवस्था हेतु गांव का प्रतिनिधित्व करता है। नेक्स्ट है सिक्सटी एट, मांझी शासन व्यवस्था में निम्न में से किसे गांव का प्रशासनिक, व्यावसायिक तथा लगान लेने का अधिकार है? तो वो कौन है? मांझी। मांझी परगना शासन व्यवस्था में मांझी गांव का प्रधान होता है। मांझी को गांव का प्रशासनिक, व्यावसायिक और लगान लेने का अधिकार प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, मांझी परगना शासन व्यवस्था में मांझी से ऊपर की संस्था देश मांझी या मोड़े मांझी है, जो लगभग कितने गांवों को मिलाकर बनता है? तो ये पाँच से आठ गांवों को मिलाकर बनता है देश मांझी या फिर मोड़े मांझी। तो मांझी परगना शासन व्यवस्था में पाँच से आठ गांवों के मांझियों को देश मांझी कहा जाता है। यदि किसी मामले का फैसला मांझी नहीं कर सकता है तो उस मामले को मांझी द्वारा, देश मांझी द्वारा या फिर मोड़े मांझी द्वारा देखा जाता है। सत्तर है, मांझी परगना शासन व्यवस्था में देश मांझी की ऊपर की संस्था को किस नाम से जाना जाता है, जो कि बारह से बीस गांवों को मिलाकर बनता है? तो पहले मांझी देखेगा, मांझी जो चीज़ नहीं देख पाएगा तो देश मांझी या मोड़े मांझी देखेंगे, और अगर ये दोनों भी नहीं देख पाएंगे तो इसका हल जो है परगनैत करेंगे। परगनैत बारह से बीस गांवों को मिलाकर बनता है। परगनैत बारह से बीस गांवों को मिलाकर बनता है और यह गांव के मांझियों का प्रधान होता है। जिस मामले को देश मांझी नहीं निपटा सकते हैं उस मामले को परगनैत के पास भेजा जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। मांझी परगना शासन व्यवस्था में यह ग्राम सभा को प्रमुख सदस्य होते हैं। इन्हें उप मांझी कहा जाता है। ये यह मांझी की अनुपस्थिति में मांझी का काम देखते हैं। तो यह कथन जो है निम्नलिखित में से किसके बारे में दिया हुआ है? तो देखिए, मांझी परगना में मांझी, मांझी के बाद एक उप मांझी होता है। उप मांझी कौन होता है? उसे प्रमाणिक, प्राणिक या फिर प्रमाणिक भी कहा जाता है। उप मांझी जो है, अगर मांझी कहीं पे चला गया है तो इसके कार्यों का निपटारा कौन करेगा? तो प्राणी करेगा। प्राणी ग्राम सभा का सदस्य, प्रमुख सदस्य है। इन्हें उप मांझी का दर्जा प्राप्त है और मांझी की अनुपस्थिति में प्राणिक ही मांझी का काम देखता है। प्राणिक किसी अपराध का दंड निश्चित करता है। दंड वही माना जाएगा जो प्राणिक द्वारा निश्चित किया गया हो।
मांझी परगना शासन व्यवस्था में गोड़ाइत निम्नलिखित में से किसका सचिव का काम करता है? तो ये गोड़ाइत जो है परगनायत के सचिव का कार्य करता है। गोड़ाइत मांझी के सचिव का काम करता है। तो यहाँ परगनायत दिया, यहाँ मांझी दिया, तो मांझी ही होना चाहिए इसका आंसर। गोड़ाइत जो है मांझी के सचिव का काम करता है। मांझी के कहने पर गांव में बैठकी करने के लिए ग्रामीणों को सूचित करता है। इसके अलावा गांव के पूजा पाठ में खजांची का भी काम करता है। तो ठीक है, इसका आंसर सी होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। जोग मांझी निम्नलिखित में से किसका उप सचिव है जो मांझी के कहने पर गांव की बैठकी करने के लिए ग्रामीणों को सूचित करता है? तो मांझी जो है, मांझी के सहयोग के लिए एक जोग मांझी है। तो जो अभी हमने देखा था प्राणिक, प्राणिक कौन है? जो मांझी अगर नहीं रहे तो उसके स्थान पर प्राणिक जो है कार्यों का संचालन करेंगे, और मांझी है ही तो इसका एक सहयोगी भी है, और वो सहयोगी कौन है? जोग मांझी है। जोग मांझी निम्नलिखित में से किसका उप सचिव होता है? तो ये उप सचिव के भांति कार्य करते हैं। जोग मांझी मांझी का उप सचिव है। मांझी के कहने पर गांव की बैठकी करने के लिए ग्रामीणों को सूचित करता है। इसके अलावा गांव में पूजा पाठ में खजांची का काम करता है और चंदा उठाता है। पर्व त्योहारों के बारे में गांव की जनसंख्या तथा परिवार की जानकारी रखता है। नेक्स्ट है मांझी परगना शासन व्यवस्था में गांव में शादी विवाह का हिसाब किताब किसके पास रहता है? तो वो जोग मांझी के पास रहता है। जोग मांझी मांझी का उपसचिव है और गांव के शादी विवाह का हिसाब किताब जोग मांझी के पास ही रहता है, और यह युवाओं का नेता भी है। शादी विवाह में युवा लड़के लड़कियों का नेतृत्व भी करता है और शादी विवाह के विवादों में जोग मांझी का निर्णय सुनाता है। तो जोग मांझी ही निर्णय सुनाता है। पचहत्तर, मांझी परगना शासन व्यवस्था में जोग प्राणिक उप जोग मांझी है, जो किसकी अनुपस्थिति में जोग प्राणिक का कार्य कार्यभार संभालता है? तो वो देखिए, अब मांझी का जो मांझी नहीं रहेंगे तो उनका कार्य कौन करेगा? प्राणिक करेगा। और अगर जोग मांझी नहीं रहेंगे तो उसका कार्य कौन करेगा? जोग प्राणिक करेगा। तो मांझी परगना शासन व्यवस्था में जोग प्राणिक कौन होता है? जोग मांझी की अनुपस्थिति में इसके कार्यों को देखता है। तो जोग प्राणिक उप जोग मांझी है। जोग मांझी की अनुपस्थिति में जोग प्राणिक कार्यभार संभालता है। तो देखिए बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए। देखिए एक है मांझी, ठीक है, मांझी, और इसका सहयोगी कौन है? जोग मांझी। जोग मांझी। अब देखिए मांझी को बहुत सारे काम होते हैं। मान लीजिए गांव से कहीं गया है, बाहर गया है, इसे कुछ हो गया, बीमार है, तो अगर ये नहीं है तो इसकी अनुपस्थिति में प्राणिक जो है इनके कार्यों का संचालन करेंगे, और अगर ये है तो इनके सहयोगी के रूप में जोग मान सॉरी जोग मांझी जो है कार्य करते हैं। और अगर मान लीजिए जोग मांझी नहीं रहे है, कहीं गए हैं, तो इनके अनुपस्थिति में जो है जोग प्राणिक इनके सहयोगी के रूप में कार्य करेंगे, जोग प्राणिक। ठीक है, तो जोग प्राणिक उप उप जोग मांझी है। जोग मांझी की अनुपस्थिति में जोग प्राणिक कार्य करता है।
मांझी परगना शासन व्यवस्था में निम्न कथन किसके लिए कहा गया है? ये गांव के प्रमुख सज्जन है जो गांव के प्रत्येक मामले में विचार विमर्श के लिए सभा में उपस्थित रहते हैं। तो ये कौन है? भगदो प्रजा है। भगदो प्रजा गांव के कुछ प्रमुख सज्जन होते हैं जो गांव के प्रत्येक मामले में विचार विमर्श के लिए उपस्थित रहते हैं। मतलब जैसे बुजुर्ग लोग होते हैं उसी तरीके के हैं, वो बुजुर्ग लोग हैं, इनसे राय मशवरा किया जाता है किसी मैटर को लेकर। मांझी परगना शासन व्यवस्था में यह एक संगठनात्मक प्रमुख होता है जो ग्रामीणों की बाहरी मामलों से सुरक्षा करता है, तो वो है लासेर टंगाए। मांझी परगना शासन व्यवस्था में लासेर टंगाए जो है संगठनात्मक प्रमुख होता है जो ग्रामीणों के बाहरी हमलों से सुरक्षा करता है। नेक्स्ट है मांझी परगना शासन व्यवस्था में नायके की, की मुख्य भूमिका निम्न में से क्या है? तो देखिए, धार्मिक प्रधान जो संथालों के होते हैं उन्हें नायके कहा जाता है। गांव के धार्मिक पूजा पाठ को ये संपन्न कराते हैं, धार्मिक अपराधों के मामले पर अपना फैसला सुनाते हैं और ये गांव के अंदर जितने भी देवी देवता हैं उनकी पूजा पाठ करते हैं। आंसर क्या है? डी। मांझी परगना शासन व्यवस्था में यह मांझी के आदेशों से बदमाश व्यक्ति या अपराधी को पकड़ कर बांधता है। निम्नलिखित में से किसके बारे में कहा गया है? तो ये चौकीदार के विषय में कहा गया है। चौकीदार मांझी के आदेशों से बदमाश व्यक्ति अपराधियों को पकड़कर बांधता है और यह पद जो है पारंपरिक नहीं है। मांझी परगना शासन व्यवस्था में कुछ क्षेत्रों में सभी परगनायतों के ऊपर एक संस्था होती है। जब कोई मामला परगनायत द्वारा नहीं निपटाया जाता है तो ऐसे मामले को इस संस्था डैश संस्था की सभा में निपटाया जाता है। तो वो कौन सा है? वो है दिशुम परगना। ये परगना से भी बड़ा है दिशुम परगना। तो मांझी परगना शासन व्यवस्था में सभी परगनायतों के ऊपर एक दिशुम परगना होता है। जब कोई मामला परगनायत द्वारा निपटाया नहीं जाता है तो ऐसे मामले को दिशुम परगना की सभा में निपटाया जाता है। मांझी परगना शासन व्यवस्था में निम्नलिखित में से किस एक को छोड़कर बाकी सभी पदाधिकारियों को गांव की ओर से जमीन दी जाती है? तो वो जो बुजुर्ग लोग थे जिनसे सजेशन लिया जाता था, भागदो प्रजा, भागदो प्रामाणिक नहीं है, भागदो प्रजा है, तो भागदो प्रजा है उन्हें जो है कोई जमीन नहीं दी जाती है। तो मांझी परगना शासन व्यवस्था में भागदो प्रजा को छोड़कर बाकी सभी पदाधिकारियों को गांव की ओर से कुछ जमीनें मिलती है। नेक्स्ट है मांझी परगना शासन व्यवस्था से संबंधित निम्न कथनों पर कौन सा सत्य है? पहला, आपराधिक मामलों में सबसे हल्का दंड जो है करेला दंड है, करेला दंड कहते हैं, जिसमें डेढ़ रुपए का दंड है। दूसरा है संथाली समाज में जब कोई अवैध संतान पैदा होता है तो उस संतान का नामकरण या गोत्र परगनायत से परगनायत से कर दिया जाता है। दूसरा है बिटलाहा एक तरह का सामाजिक बहिष्कार है। तो देखिए ये कथन सही है, बिटलाहा एक प्रकार का सामाजिक बहिष्कार है। तो बिटलाहा एक तरह का सामाजिक बहिष्कार है, यह तब दिया जाता है जब जब व्यक्ति अवैध संबंध का दोषी पाया जाता है तथा जब दंड देने का देने का दूसरा कोई विकल्प नहीं होता है, तब परगनायत की अध्यक्षता में लोग किसी परिवार का बिटलाहा कर देते हैं।
चलिए आगे देखते हैं। मांझी परगना शासन व्यवस्था में बीटलाहा एक प्रकार का सामाजिक बहिष्कार है। निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता में लोग किसी परिवार का बिटलाहा करते हैं? तो वो है परगनैत। मांझी परगना शासन व्यवस्था में यदि किसी संथाली कुंवारी लड़की को अवैध गर्भ रह जाता है तो सबसे पहले गांव में किसको खबर पहुंचाई जाती है? तो वो जो है जोग मांझी को, जो शादी विवाह से जुड़े हुए मसले देखते हैं, जोग मांझी को ये खबर पहुंचाई जाती है। यदि किसी संथाली कुंवारी लड़की को अवैध गर्भ रहता है तो सबसे पहले गांव के जोग मांझी को खबर दिया जाता है। जोग मांझी गांव की बैठक बुलाता है और अवैध संतान के बाप का नाम पूछा जाता है। जब वह किसी लड़के का नाम लेती है, साथ ही गवाहों से प्रमाणित हो जाता है, तो वह लड़का उस लड़की को सौंप दी जाती है। नेक्स्ट है मांझी मांझी परगना शासन व्यवस्था में मांझी और परगनायत के बीच रिश्ता से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला, मांझी परगनायत के अधीन कार्य करता है, परगनायत के आदेशों का पालन करता है, तो ये तो सही है। पुराने जमाने में मांझी द्वारा वसूला गया खजाना परगनायत के यहाँ जमा किया जाता था। वर्तमान में इसे अब मांझी द्वारा सीधे अंचलाधिकारी को जमा कर दिया गया जाता है। तो इसका आंसर है डी, सभी कथन सत्य है। तो प्रश्न यहीं पर समाप्त हो जाता है, लेकिन एक चीज़ मैं बता देती हूँ कि जो करेला दंड है वो सबसे छोटा दंड होता है और इसमें ये डेढ़ रुपये का प्रावधान नहीं है। तो इसमें जो है आर्थिक दंड में पाँच रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये तक उड़ान की बुक में दिया हुआ है कि इतना करेला दंड में दिया जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।